अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा उत्तराखंड। तो अभी उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए अभी स्वरोजगार योजना को शुरू करने की घोषणा की है। इसमें क्या होगा? लाभार्थी महिलाओं को एक लाख रुपए तक के प्रोजेक्ट पर पचास प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाएगा। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य ने एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला शुरू किया? तो आंसर होगा तेलंगाना। तो अभी आपको याद है हमने 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया था, तो उसी अवसर पे तेलंगाना के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं टी हरीश राव, उन्होंने तेलंगाना में महिलाओं के लिए एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला नाम से एक नया कार्यक्रम, एक नई योजना शुरू की है। तो इस योजना के तहत राज्य में 100 अस्पताल स्थापित किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हर महिला किसी न किसी स्वास्थ्य समस्या से जूझ रही है, तो ये योजना उनके समाधान के लिए लाई गई है। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं के लिए एक और योजना है न्यूट्रिशन किट, उसको भी शुरू किया जाएगा। उसमें न्यूट्रिशन किट दिया जाएगा, उसमें घी होगा, प्रोटीन मिक्स पाउडर होगा, जिससे गर्भवती महिलाओं में जो न्यूट्रिशन की कमी आ जाती है वो दूर हो सके। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कहाँ भिखारी मुक्त शहर पहल शुरू की गई है? तो आंसर होगा नागपुर में। तो अभी महाराष्ट्र के नागपुर में भिखारी मुक्त शहर नाम से एक पहल शुरू की गई है। मतलब इसके लागू होने के बाद सार्वजनिक स्थानों पर भीख मांगने की अनुमति नहीं होगी। और नागपुर नगर निगम ने अपने आश्रय स्थलों में निराश्रित लोगों को आश्रय देने के लिए विशेष व्यवस्था की है। और इस अभियान में पकड़े गए भिखारियों को अपने आश्रय गृह में स्थानांतरित यानी कि शिफ्ट करने के लिए, भेजने के लिए नागरिक निकाय ने एक बस और एक एम्बुलेंस तैयार रखी है। अच्छा, भिखारियों से आपको याद आएगा कि social justice and empowerment minister जो हैं वीरेंद्र कुमार, उन्होंने भिखारियों और ट्रांसजेंडर समुदाय के लोगों के लिए स्माइल योजना शुरू की थी। तो स्माइल योजना याद रखना, इसका संबंध किससे है और इसको किस मंत्रालय ने शुरू किया था। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा उत्तराखंड। तो अभी उत्तराखंड सरकार ने रेशम उत्पादों की सुरक्षा के लिए देश का पहला रेशम कीट बीमा कार्यक्रम शुरू किया है। ये बीमा उनको जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंजेस, पानी की कमी और अन्य खतरों के प्रभाव से बचाएगा। मतलब इसका ओवरऑल उद्देश्य यही है कि क्षेत्र में रेशम के उत्पादन को बढ़ावा देना।
चलिए फिर बताइए, दयालु योजना ये कहाँ पे शुरू की गई? तो आंसर होगा हरियाणा में। तो इस योजना में क्या है? तो जो अंत्योदय परिवार है, अंत्योदय का मतलब होता है जो बहुत गरीब परिवार है, उसे कहते हैं अंत्योदय। तो अंत्योदय परिवार में अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए या विकलांगता आ जाए तो सरकार उसे दयालु योजना के तहत वित्तीय सहायता देगी। और इसमें सरकार ने कहा कि इसमें वही परिवार आएंगे जिनकी वार्षिक आय 1.80 लाख से कम होती है। वैसे इस योजना का पूरा नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय दयालु योजना। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़। अभी आपको याद है हमने 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया था, तो उसी के अवसर पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ये मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना को शुरू किया। अब क्या होगा इस योजना में? तो इस योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा पांच साल के भीतर दो लाख एकड़ निजी भूमि पर इमारती व औषधीय वृक्ष तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके लिए मतलब पौधे के रोपण के लिए किसानों को 50% सब्सिडी भी दी जाएगी। इसके अलावा किसानों को तीन साल तक प्रति एकड़ दस हजार रुपये बोनस भी दिया जाएगा। तो इस योजना के माध्यम से किसानों की इनकम में भी वृद्धि होगी। चलिए फिर बताइए, हाल ही में पर्यावरण मंत्री ने कहा अरावली ग्रीन वॉल परियोजना को शुरू किया? तो आंसर होगा गुरुग्राम। कौन है पर्यावरण मंत्री? भूपेंद्र यादव हैं, जिन्होंने अभी 26 मार्च 2023 को हरियाणा के गुरुग्राम में अरावली ग्रीन वॉल परियोजना को शुरू किया है। तो क्या है इस परियोजना में? तो इसमें गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में फैली अरावली पर्वत श्रृंखला के आसपास पांच किलोमीटर बफर क्षेत्र को हरा भरा बनाने की ये एक बड़ी पहल है। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने mission life style for environment या इसे शॉर्ट में कहेंगे लाइफ, इसका उद्घाटन किया? तो आंसर होगा असम। तो असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। उन्होंने राज्य में mission life style for environment का भी उद्घाटन किया है, इसे लॉन्च किया है, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नेतृत्व किया जाने वाला एक वैश्विक जन आंदोलन है। मतलब इस पहल का उद्देश्य क्या है? एक लाइन में अगर बात करें तो वातावरण के प्रति जागरूकता बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य है। चलिए फिर बताइए, जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 की थीम क्या है? तो आंसर होगा source sustainability for drinking water. Actually में अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी 4 मार्च को नई दिल्ली में स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 प्रदान किए। इसके अलावा उन्होंने जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 को भी लॉन्च किया, जिसकी थीम है source sustainability for drinking water. और इस अभियान का उद्देश्य क्या है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इसके बारे में लोगों को प्रेरित करना, जागरूक करना।